Hi everyone, welcome back to another video. दोस्तों, अगर आप कोई लॉन्ग स्पीच डिलीवर करने जा रहे हैं और आप कंफ्यूज्ड हैं कि उसको डिज़ाइन किस तरह से करना है, तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपकी लॉन्ग स्पीच को डिज़ाइन करने में। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। किसी भी स्पीच को डिलीवर करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आपको वो किस तरह से डिज़ाइन करना है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे एट पार्ट्स की जो आपको किसी भी लॉन्ग स्पीच को डिलीवर करने के लिए हेल्पफुल होते हैं। सबसे पहला होता है ओपनिंग। किसी भी स्पीच ओपनिंग का जो पर्पस होता है वो होता है आपकी ऑडियंस की अटेंशन को ग्रैब करना, उनकी एक्सपेक्टेशंस को बिल्ड करना और लिसनर्स का फोकस स्पीकर की तरफ करना। ये बेसिकली किसी भी ओपनिंग का पर्पस होता है। अगर कोई आपकी बात सुन ही नहीं रहा है, आपको अटेंशन नहीं दे रहा है, तो फिर बात करने का कोई फायदा नहीं रह जाता है। आपने स्पीच की ओपनिंग कर दी, ऑडियंस की अटेंशन ग्रैब कर ली, उसके बाद आता है आपका इंट्रोडक्शन। इस पॉइंट में आप अपनी ऑडियंस को बताते हैं कि आप क्या बताने वाले हैं और वो चीज उनके लिए रेलेवेंट क्यों है। फिर आता है आपका फर्स्ट पॉइंट। यहां से आप अपना मेन मैसेज जो है उसे डिलीवर करना शुरू करते हैं। आपका जो पहला पॉइंट है वो आपका स्टेज सेट करता है और जो आपने शुरू में प्रॉमिस किया था उसे डिलीवर करने में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करता है। आप अपने फर्स्ट पॉइंट के बाद क्या करते हैं? अब आप नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करना शुरू करते हैं। यहां पर आपको अपनी ऑडियंस को यह चीज क्लियर करनी है कि आपने अपना पहला पॉइंट है वो खत्म कर दिया है और आप दूसरे पॉइंट की तरफ बढ़ रहे हैं। फिर आता है आपका सेकंड की पॉइंट। आपका जो दूसरा की पॉइंट होता है वो आपके फर्स्ट की पॉइंट से कनेक्टेड होना चाहिए ताकि ऑडियंस को ये पता रहे। फिर आता है आपका सेकंड ट्रांजिशन। यहां पर आप अपनी ऑडियंस को ये चीज क्लियर कर देते हैं कि अब आप दूसरे सब्जेक्ट की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। आपने दो की पॉइंट्स डिलीवर कर दिए, उसके बाद आता है आपका थर्ड की पॉइंट। आपका जो थर्ड की पॉइंट है वो पहले दो की पॉइंट से कनेक्टेड होना चाहिए और ध्यान रहे कि ये की पॉइंट जो आपका थर्ड की पॉइंट है वो आपको आपकी स्पीच के एंड तक लेकर जाना चाहिए। सबसे लास्ट में आता है आपका कंक्लूजन और आपका कॉल टू एक्शन। वो क्या होगा ये आपकी ऑडियंस को एकदम क्लियर होना चाहिए। ये जो आज हमने एट की पॉइंट्स की बात की है, इन एट की पॉइंट्स की डिटेल के बारे में हम आगे आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। अगर आप एक बहुत अच्छा स्पीकर बनना चाहते हैं तो आपको एक बात याद रखनी है कि प्रैक्टिस का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैंने पिछले कई सालों में बहुत सारे लोगों को स्पीच डिलीवर करते हुए देखा है और आप ये बड़े आराम से पता लगा सकते हैं कि स्पीच जो स्पीकर डिलीवर कर रहा है वो उसने प्रैक्टिस की है या फिर प्रैक्टिस नहीं की है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और नए की पॉइंट्स के साथ।